दीपक कुमार यादव जी, छत्तीसगढ़ से।
श्री राधा वल्लभ श्री
महाराज जी, आपके चरणों में मेरा प्रणाम। महाराज श्री, मेरा प्रश्न यह है कि कुछ माता पिता अपने बच्चों को सरकारी नौकरियों के लिए प्रेरित करते हैं और उन्हीं में से कुछ बच्चे बड़े होकर माता पिता को घर से ही बेघर कर देते हैं। महाराज जी, कृपया मार्गदर्शन करें कैसे?
माता पिता मोह से ग्रस्त पदवी है, ज्ञान से युक्त तो नहीं ना। तो ज्ञान से युक्त होने पर माता पिता भगवत मार्ग की शिक्षा देंगे, और अगर मोह से युक्त है तो मात पिता बाल कहीं बुलावें, उदर भरे सोई जतन सिखावें। वो तो वही मार्ग सिखाएंगे जिससे आपका पेट भरे, आप इंद्रियों का भोग अच्छी तरह भोग सके। तो उसके लिए रुपया चाहिए, रुपया के लिए कार्य प्रणाली का ज्ञान होना चाहिए। किसानी है, व्यापार है, नौकरी है, तो उनका उपदेश उनकी जगह सीमित है। पर बालक का कर्तव्य जो माता पिता का अपमान अवहेलना कर देना, ये नहीं, वो अपने कहीं ना कहीं कर्तव्य में है, क्योंकि मोह ग्रसित पद है उनका। वो यही देखेंगे आपका शरीर स्वस्थ हो, आपके पास पैसा हो, आप अच्छी भोग सामग्रियों के भोक्ता बने, तो वो समझते हैं कि हमारा बेटा सुखी रहेगा, क्योंकि सुख का परिचय केवल वो इतना ही जानते हैं, इसके आगे कोई सुख है उनको ज्ञान नहीं है। तो ज्ञान ना होने के कारण वो अपनी पदवी जो उनको प्राप्त है माता पिता, माता पिता का कार्य है बालक का पोषण करना, sadguru का कार्य है उसे अज्ञान से निवृत्त करके परम पद में स्थित करना। इसलिए माता पिता के प्यार में और sadguru के प्यार में विरोधाभास दिखाई देगा। जब sadguru का प्यार प्रारंभ होगा तो सबसे पहले कनेक्शन काटा जाएगा। जननी जनक बंध सुतदारा, तन धन धाम श्रद परिवारा, सबकी ममता ताग बटोरी, मम पद मने बांध बर डोरी। वो अपने आप को एकदम केवल भगवान का भरोसा, भगवान के आश्रित, फिर नौकरी करो, फिर व्यापार करो, और माता पिता को साक्षात भगवान का मंदिर मानकर कि इनके हृदय में भगवान है, उनकी वैसी सेवा करो, ये sadguru की आज्ञा होगी। अब माता पिता ने मोहजनित आज्ञा करी और उसने मोहजनित आज्ञा का पोषण किया, अब उसका मोह लग गया दूसरी जगह, ब्याह हुआ, पत्नी हुई, कहती ये तुम्हारे माता पिता हमारी जो सोसाइटी है उसके विरुद्ध नजर आते हैं, हमारे फ्रेंड क्या कहेंगे, कैसे हैं। एक पिता अपने बेटे के यहाँ गया, गांव की बात कह रहे हैं, उसका बेटा थाईलैंड में तो कहाँ था, फिर वो दिल्ली में, वो अपना राजसी ठाट बाट ऐसे। तो जब वो गया तो उनके मित्र लोग बैठे थे, तो पिता, अब गांव का आदमी तो <laughs> ऐसे मार्किन लगाए, कुर्ता पहने, तो अब वो ना उठा ना प्रणाम किया। तो अब वो तो पिता है, उनका बेटा कैसे हो? तो उनके साथियों ने पूछा कौन है? बोले एक नौकर है हमारे यहाँ सामने ही। तो उनका अच्छा, ठीक है, वापस लौट आया। वो ना कभी दोबारा पूछने गए ना गांव गए उनके पास। क्या उनको उन, सोसाइटी क्या कहेगी, ऐसे बाप के बेटा है, एक मार्किन पहने एक कुर्ता। ये है मोह की शिक्षा, ये मोह की शिक्षा का फल उनको मिला है। अगर ज्ञान की शिक्षा देते तो उठ करके खड़ा होता, प्रणाम करता, बैठालता और कहता मेरे पूज्य पिताजी हैं। इससे उनका भागवतिक भाव पुष्ट होता। लेकिन भागवतिक भाव को बिना संतों की कृपा के कैसे जाना जा सकता है। तो माता पिता तो अपने हिसाब से ठीक उपदेश करते हैं, पर पुत्र को चाहिए कि जिन माता ने लौकिक दृष्टि से भी देखो ठीक है वो मोह से, पर हमारा कर्तव्य है कि जब वृद्धावस्था उनकी आवे तो उनको वैसे ही दुलार करे जैसे उन्होंने मेरी शक्तिहीन अवस्था, बाल्यावस्था में उन्होंने मुझे दुलार किया था। ये कर्तव्य है बालक का, ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। और ऐसा जो करता है कि अपने माता पिता का अपमान करता है, माता पिता को अलग कर देता है और वो कष्ट भोगते हैं, तो उसकी दुर्गति पक्की है, यहां भी और वहां। वो भी आगे देख ले, उसका परिणाम यही यही आएगा उसके आगे, और आगे चलकर उसे दंड मिलेगा इस बात का। इसलिए आपको चाहिए कि आप अपने कर्तव्य का पालन करें, माता पिता में भगवत बुद्धि करके उनकी आज्ञा से उनकी सेवा के लिए, चाहे वो गृह कार्य किसानी हो, व्यापार हो, नौकरी हो, कुछ भी हो, खूब धन कमाओ धर्म से और परिवार की सेवा माता पिता के भगवत भाव से, और naamjap करो, कल्याण हो जाएगा। इसी में परम कल्याण हो जाएगा। कभी माता पिता का अपमान न करें। ये जो आज की धूर्तता पढ़ाई से बढ़ रही ना, पढ़ लिख कर अपने को बहुत बुद्धिमान समझ रहे और वयोवृद्ध माता पिता को मूर्ख समझ रहे हैं, उनकी अवहेलना करते हैं, ये बहुत निंदनीय कार्य है। नहीं नहीं, हृदय बिछा देना चाहिए। माता जैसी सेवा की ना, जब उसको सोचो ना, अगर एक दिन पेट में गैस बढ़ जाए तो आपको कैसा लगता है, व्याकुलता पैदा हो जाएगी। नौ महीने उन्होंने मुझे पेट में लादा है, नौ महीने। इसके बाद पैदा होकर के उन्होंने अपने रक्त को दूध बनाकर मुझे पिलाया, पोषा, इतना बड़ा किया। तो हमारा कर्तव्य है, जैसे कहते हैं कि आप लोग तो जो गति न रुपए से होती, न तपस्या से होती, न बड़ी बड़ी साधनाओं से होती, वो गति मेरे माँ को मिलेगी, मेरे पिता को मिलेगी, क्योंकि हम निरंतर भगवान में उनके द्वारा सजाए हुए जीवन को समर्पित करके उसका फल उनको प्राप्त होगा। जो किसी भी तरह से नहीं प्राप्त हो सकता वो उनको प्राप्त होगा। कहते इक्कीस पीढ़ियां तर जाती, फिर तो माता पिता ही है। तो इसलिए अगर माता पिता की सेवा कर ले गया तो भगवान की प्रसन्नता सहज में प्राप्त हो जाएगी। ये वयोवृद्ध माता पिता को ठुकरा देना ये बिल्कुल नरकगामी होने का बहुत बड़ा पॉइंट है, बहुत बड़ा पॉइंट। इसलिए हृदय कांपता है आज के बच्चों को देख, बूढ़े माँ थप्पड़ मार देते हैं, हमने देखा है थप्पड़ मार दे बूढ़े माता पिता। यार इतनी तुम्हारी बुद्धि भ्रष्ट हो गई कि अगर अपनी अवस्था से कोई बड़ा बुजुर्ग है वो अपराध भी कर दे तो भी ऐसा नहीं करना चाहिए उसको। कह कि आप पिता तुल्य हो, संभाल के बोलिए, आप जाइए, जाओ छाप वयोवृद्ध। देखो हमने सभ्यता देखी है, जैसे बस में चढ़े और दो चार ऐसे जो सात्विक वृत्ति वाले हैं बैठे हैं उसमें, और कोई वयोवृद्ध आया तो खड़े हो जाते हैं, बाबूजी आप बैठ जाइए, कोई परिचय नहीं, पर आप वृद्ध हैं इतनी देर कैसे खड़े रहेंगे, आप बैठ जाइए, हम तो जवान, हम तो घंटों खड़े रहे, कोई माई बहन है, आप बैठ जाइए। ये सब एक मनुष्य की सभ्यता है। जब हम दूसरों का सम्मान करना सीखेंगे तभी तो हमारी, फिर हमारे माता पिता, हमारा कर्तव्य है कि हमें देखो माता पिता की सेवा से भगवान बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। और इसका उदाहरण है महाराष्ट्र में जो पुंडरीक जी थे, वो अपनी माता पिता को भगवान मान के, तो भगवान आए दर्शन देने, और उस समय वो माता पिता को स्नान करा के वस्त्र धारण कराए थे, वयोवृद्ध माता। तो भगवान ने कहा पुंडरीक दर्शन कर लो, कौन हो? पीछे थे, बोले भगवान है। तो वो गरीब घर तो ईंट दे दे कि प्रभु इस पर आसन मतलब खड़े हो जाइए, हम बाद में दर्शन करेंगे, पहले अपने माता पिता को कपड़े पहनाकर आसन पर। आज भी भगवान उसी ईंट पे खड़े हैं, जिनका वैसे नाम है बिट्ठल, पर ईठल भगवान है, सेवा ईंट पे आज भी खड़े, ऐसे इंतजार कर रहे, कर लो माता पिता की सेवा का फल भगवान स्वयं से आके दर्शन दिया करके। इसलिए धन्य है वो पुत्र जो माता पिता की आज्ञा में रहता है। और उनका कर्तव्य देखो, कोई भी माँ अपने बच्चे के पास जाएगी ना, पहला काम, तुमने शाम के ठीक से भोजन पाया था कि नहीं, अगर सुबह मिलेगी पाया था कि नहीं, तुम्हें अच्छी नींद आई ना, अच्छा तो थकावट तो नहीं हुई आने में। वो केवल इस बात पर वो वो केवल अपने बच्चे को सुखी देखना चाहती है, यही उसका सारे जीवन का फल है। और हम, हमारा क्या कर्तव्य कि ऐसी माँ को, ऐसे पिता को अनाथालय में भेज दें, वृद्धा, जब उनको हमारी जरूरत है तो पर हो जाता है, क्योंकि नवीन जहां पत्नी मिली और उसका वो सब रिश्ता नाता, तो वो पुराने माता पिता का प्यार भूल जाता है, फिर वही अपराध बन जाता है, उसके जीवन में कभी शांति नहीं मिलती। समझ रहे हैं आप जी?